जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astroaaj में। मित्रों आज हम चर्चा कर रहे हैं धनु राशि के मंथली राशिफल के बारे में, यानी फरवरी का महीना धनु राशि का कैसा रहेगा, कैसी रहेगी धन की, स्वास्थ्य की, परिवार की, उनके दाम्पत्य की, उनके फाइनेंस की स्थिति, इसके बारे में चर्चा करेंगे। और मित्रों पिछले महीने 30 साल बाद एक बड़े ग्रह का परिवर्तन हुआ है और उसका संबंध धनु राशि से। सबसे पहले उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। 17 जनवरी 2023 में शनि 30 साल बाद कुंभ राशि में प्रवेश कर गए हैं, जिससे कि धनु राशि की साढ़े साती जो चल रही थी 7.5 साल से, उसका अंत हो गया है। यानी कि अब धनु राशि को देखा जाए तो बेस्ट रिजल्ट मिल सकते हैं। पहली चीज़, मानसिक विकार जो चल रहा था, जो कामों में असफलता धनु राशि की चल रही थी, पारिवारिक उलझने जो चल रही थी, उससे अब आपको 2.5 साल के अंदर मुक्ति मिल जाएगी। साथ ही साथ देखा जाए अब 2.5 साल आपकी करियर में अच्छी ग्रोथ होगी। साथ ही साथ अब आपका कद, अब आपकी पावर बढ़ जाएगी। अब बड़े बड़े लोग भी आपकी बात को ध्यान से सुनेंगे। साथ ही साथ इन 2.5 सालों के अंदर आपका प्रॉपर्टी का या वाहन बदलने का योग भी नजर आ रहा है। साथ ही साथ देखा जाए तो शनि आपकी राशि से तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं, तो थोड़ा स्वास्थ्य पे ध्यान रखें। हड्डियों की परेशानी हल्की फुल्की और दांत की परेशानी आपको हल्की फुल्की रहेगी। अदरवाइज जो 7.5 साल में जो आपने झेला था वो चीज़ अब स्वाहा हो चुका है। चलिए अब बात करते हैं फरवरी के महीने में। तो फरवरी में देखा जाए, सबसे पहले धन की स्थिति की बात करें तो कहीं ना कहीं फरवरी के महीने में हंस योग पूरे फरवरी के महीने में धनु राशि का बन रहा है, यानी पूजा पाठ और अध्यात्म में आपकी अचानक रुचि जागृत हो जाएगी, ये भी शनि के कारण ही होगा। ज्योतिष में आपकी रुचि जागृत हो जाएगी, किसी बड़े गुरु से आप प्रभावित होंगे, उनसे मुलाकात करेंगे या अचानक मुलाकात फरवरी के महीने में होगी, आध्यात्मिक परिवर्तन आएगा। धन की स्थिति के बारे में अगर बात करें तो 1 तारीख से लेकर 28 फरवरी तक देखा जाए तो मिला जुला फल मिलेगा। यानी कि पहले पॉजिटिव बता देता हूँ, रुका हुआ धन, फंसा हुआ धन फरवरी में आपको मिल सकता है। धन संबंधी कोई बड़ा काम, बड़ी डील आपकी फरवरी में बन सकती है। लेकिन नुकसान क्या है? नुकसान यह है कि माता पिता को हल्की सी धनहानि के योग नजर आ रहे हैं, या भाई जो भी आपके भाई बहन हैं उनको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते समय कोई धोखा या धन की हानि हो सकती है भाई बहनों के साथ में।
कुल मिला के आपके लिए तो धन की स्थिति अच्छी है, लेकिन परिवार में कुछ ना कुछ आपको गड़बड़ सुनाई देगी। पारिवारिक स्थिति के बारे में बात करें तो फरवरी के महीने में गुरु चतुर्थ में ही विराजमान है, तो भूमि का योग बनता है या प्रॉपर्टी के रेनोवेशन या प्रॉपर्टी के निर्माण या प्रॉपर्टी के क्रय विक्रय में से कुछ ना कुछ का योग बनता है। साथ ही साथ परिवार के साथ में फरवरी के महीने में आप किसी बड़े गुरु से मिलने या उनके आश्रम, मंदिर में, मठ में मिलने के योग भी आपके बन रहे हैं। तो पारिवारिक दृष्टि से भी फरवरी का महीना अच्छा है। संतान के लिए बात करें तो संतान के लिए ये जो फरवरी का महीना बहुत अच्छा नहीं है। छोटी संतान को ENT की परेशानी या मुख के रोग या नेत्र से संबंधित परेशानी फरवरी में रह सकती है। बड़ी संतान का देखा जाए जो 18 से बड़ी उम्र की है तो उनका वाहन पे खर्चा आ सकता है। करियर में कुछ प्रेशर में, कुछ टेंशन में रहेंगे और किसी से झगड़ा भी हो सकता है। फरवरी में ऐसा योग बनता है। विद्यार्थियों के लिए बात करें तो विद्यार्थियों के लिए फरवरी का महीना बहुत अच्छा नहीं है। लव पार्टनर या अपने फ्रेंडों से आपके वाद विवाद होंगे, वाहन पे आपका खर्चा होगा, हानि पे हानि फरवरी में होती रहेगी और स्थान भी परिवर्तन आपको करना पड़ेगा। तो देखा जाए स्टूडेंट के लिए फरवरी का महीना अच्छा नहीं है। नौकरी वालों के लिए बात कर लेते हैं, जो नौकरी करते हैं तो यहाँ पर फरवरी के महीने में विपरीत राजयोग बन रहा है। फरवरी में अचानक आपका स्थान परिवर्तन के योग बन जाएंगे और स्थान परिवर्तन के साथ ही आपको पद और धन लाभ की भी योग बनते हैं। हाँ, अगर आप विदेश में जाना चाहते हैं, विदेशी काम में लिप्त हैं, तो थोड़ा सा फरवरी में आपको निराशा हाथ लग सकती है। फरवरी का महीना विदेशी कार्यों के लिए, विदेश में अगर आप नौकरी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो बहुत लाभकारी नहीं है। हाँ, इंडिया के लिए अच्छा है। दाम्पत्य जीवन के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो चाहे प्रेमी प्रेमिका हो चाहे पति पत्नी हो, दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। भद्र योग बन रहा है। देखा जाए तो आपका जो पार्टनर है उनको पढ़ने का शौक जागृत होगा या ऑनलाइन कुछ ना कुछ वो कोर्स करने वाले हैं, ऐसा योग नज़र आ रहा है। अपने को अपग्रेड करने वाले हैं, अपने में समय और बुद्धि खर्च करने वाले हैं, ऐसा योग नज़र आ रहा है। यानी कि फरवरी के महीने में आपके पार्टनर किसी काम में ज़्यादा बिजी रह सकते हैं। अब बात कर लेते हैं धनु राशि के व्यापारियों की। तो यहाँ पर फरवरी के महीने में भद्र योग बन रहा है, यानी काम में बहुत तेजी देखी जा सकती है, ग्राहक में वृद्धि होगी, पार्टनरशिप या नए काम के आपको नए ऑफर मिल सकते हैं। अब 7.5 खत्म हो गई है तो आप कर सकते हैं। आधुनिक उपकरणों में भी आपका इन्वेस्ट होगा, जो भी आपके काम को बढ़ाएगा उस उपकरणों में अब आप इन्वेस्ट करेंगे या खरीदारी करेंगे, ऐसा योग फरवरी में बन रहा है। तो कुल मिला के व्यापारियों के लिए फरवरी का महीना बहुत अच्छा है। और मित्रों, ये था फरवरी के मंथली राशिफल। अगर मेरा मंथली राशिफल आपको अच्छा लगता है तो मेरे यूट्यूब फेसबुक चैनल को सब्सक्राइब या फॉलो जरूर करें। तो इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।